वैसे guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to study love family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज का जो लेक्चर है ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कई सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप लोगों को यहाँ पर जानने को मिलने वाले हैं। और संडे को थोड़ा सा स्टडी डे बनाते हुए, कुछ फन डे बनाते हुए, कुछ आप लोगों को हेल्थ के टिप्स भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कि आप लोग अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर कर अपनी लाइफ को थोड़ा सा इंप्रूव कर सकते हैं। और कई सारी इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट हैं वो आप लोगों को डे बाय डे की लाइफ में फायदा पहुंचाएंगे। आप लोग समझ पाएंगे कि आसपास में आप लोग क्या चल रहा है, क्या डिबेट डिस्कशन है, उन सब चीजों को भी आप लोग जान पाएंगे और कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें आप लोगों को यहाँ पर जानने को मिलेगी। सबसे पहले तो सबसे बड़ी news जो कई सारे लोग जो है सुनने के लिए तरस रहे थे कि कौन जीतेगा USA के प्रेसिडेंट के इलेक्शन, तो यहां पर जो बाइडन साहब जो है वो जीत कर आ गए हैं। ये 46वें यानी कि 46th जो प्रेसिडेंट बन गए USA के। डोनाल्ड Trump साहब जो थे वो 45वें थे, ये 46वें बने हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए इसके बारे में आइडिया रखिएगा। इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है, ये है कमला हैरिस। तो ये एक इंडो अफ्रीकन जो पर्सनैलिटी है, इंडो अफ्रीकन पर्सनैलिटी है, यहाँ पर इंडो अफ्रीकन अमेरिकन पर्सनैलिटी जो यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट बनने जा रही है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है क्योंकि इंडिया का भी थोड़ा कनेक्शन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ में ये फर्स्ट वुमेन होगी, first Indian and African American vice president of the country ये यहाँ पर बनने जा रही है। तो इस तरीके के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इसके बारे में हल्का सा आप लोग आइडिया जरूर रखिएगा। इसी के साथ में जैसे आप लोगों ने शायद कल आप लोगों ने लेक्चर देखा होगा तो काफी डिटेल में मैंने डिस्कस किया किस तरीके से जो USA के प्रेसिडेंट हैं वो इंपैक्ट डालने वाले हैं आने वाले टाइम में, इंडिया का ईरान के साथ में रिलेशन, इंडिया का रशिया के साथ में, इंडिया का चाइना के साथ में, इसी के साथ में इंडिया का अफगानिस्तान के साथ में, या फिर और जो बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए गए डोनाल्ड Trump के द्वारा, वो सारी चीजें हम लोगों ने देखी। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के बारे में बात की गई थी। तो तमाम ऐसी चीजें हैं जो अब आगे आप लोगों को आर्टिकल्स में देखने को मिलने वाली है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, सारी चीजें पैटर्न में आप लोगों की कवर होती रहेगी। ठीक है, इसी के साथ में जो एक काफी इंपॉर्टेंट जो आज मुझे news लगी वो आप लोगों का कॉन्सेप्ट भी यहां पर डेवलप करेगी और आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। आप लोगों को पता है Right To Recall क्या होता है? वीडियो को यहीं पर ही पॉज कीजिए थोड़ी देर के लिए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोग इससे क्या समझते हैं। Right to recall, right to recall का मतलब क्या होता है, जिसको RTR के नाम से आप लोग जानते हैं। Right To Recall का मतलब एक तरीके से मैं थोड़ा सा आसान शब्दों में आप लोगों को समझाना चाहूंगा। जैसे मान लीजिए आप लोग किसी एरिया में रहते हैं, किसी गांव में आप लोग रहते हैं और गांव के प्रधान को आप लोगों ने चुना, प्रधान को चुना था यार ये अच्छा काम करेगा, इस एरिया में सड़कें बनाएगा, नाली को साफ रखेगा, खड़ंचा वगैरह बनाएगा, नल लगवाएगा, स्ट्रीट जो गांव में जो लाइटें लगी हुई हैं उनको सही कराएगा, कूड़ा करकट नहीं देखने को मिलेगा, उसके लिए चुना गया। पर लेकिन जैसे ही वो पोस्ट उसको मिली, वो बंदे ने जो है अय्यासी करना स्टार्ट कर दी, गांव में कुछ भी सही नहीं कर रहा है, बस अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है। तो इस टाइम पे सबसे बड़ी बात क्या है देखने वाली, वो ये है कि अब 5 साल के लिए इसको झेलना है या फिर इसको हटाना है। तो हटाना है तो कैसे हटाना है? तो अगर 5 साल से पहले इस तरीके से जनता के हाथ में अगर पावर दे दी जाए हटाने की, कि इसको पर्सन को हटाया जाए, तो उसको बोलते हैं Right To Recall, यानी कि इसको रिकॉल कर लो, इसको भाई साहब इसको यहां से हटाओ। अब देखते हैं क्या किया जाए इसके लिए। तो नॉर्मली हमारी कंट्री में जैसे तीन सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेंगे, एक तो हो गया सेंट्रल सिस्टम, दूसरा हो गया स्टेट और तीसरा हो गया लोकल सिस्टम, जिसमें पंचायत और म्युनिसिपैलिटी आती है। तो कुछ राज्य हमारी कंट्री में ऐसे हैं लोकल सिस्टम पे जहां पर पंचायत और म्युनिसिपैलिटी आती है, यहां पर Right To Recall इंप्लीमेंट किया जा चुका है। तो अभी ये Right To Recall जो है हमारी कंट्री में जो हरियाणा राज्य है वहां पर भी इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही है। पर लेकिन जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं यहां पर हरियाणा के, वो ये बोल रहे हैं कि भैया आप लोग Right To Recall पहले member of parliament, member of legislative assembly, यानी कि जो विधायक होते हैं, जो सांसद होते हैं, पहले उनके ऊपर लगाइए, उसके बाद में आप लोग इसको ग्राउंड लेवल पर लेकर आना। यानी कि Right To Recall का जो कॉन्सेप्ट है आप लोग पहले इसको यहां पर इंप्लीमेंट कीजिए लोकल एरिया पर, वो सॉरी पहले आप लोग इसको अपर लेवल पर इंप्लीमेंट कीजिए, तब इसको लोकल एरिया पर लेकर आना। तो ये बातें यहां पर इनके द्वारा बोली गई है। अब कुछ important concept right to recall के बारे में आप लोग समझ लीजिए, अगर क्वेश्चन बने तो कहां कहां पर ये इंप्लीमेंट किया जा चुका है। हमारी कंट्री में अगर बात करूं पंचायत के लेवल पर तो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश, ये राज्य हैं जहां पर Right To Recall इंप्लीमेंट किया जा चुका है। यानी कि मोटे मोटे तौर पर अगर मैं आप लोगों को बोलूं तो नॉर्दर्न जो बेल्ट है यहां पर, उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा Right To Recall इंप्लीमेंट किया जा चुका है। और अगर म्युनिसिपैलिटी के लेवल पर बात करें, इनके जो सिटीज हैं शहर में, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और यहां पर राजस्थान, तो यहां पर Right To Recall है। यानी कि अगर इनको लगता है कि जो इंसान इन्होंने चुना है उनसे गलती होगी तो फिर ये रिकॉल कर सकते हैं। और जैसे ही यहां पर रिकॉल होगा तो बाई इलेक्शन होंगे। बाई इलेक्शन का मतलब क्या होता है, जब इलेक्शन जो है वो टाइम से पहले कंडक्ट करा दिए जाते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोगों की अगर 2014 में इलेक्शन हुए, फिर 2019 में हुए, इसके बीच में अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन की डेथ हो जाती है या फिर एंटी डिफेक्शन लॉ के थ्रू ये पर्सन यहां से हटा दिया जाता है तो वो सीट खाली हो जाती है। तो इसका मतलब ये हो गया वो सीट खाली हो गई है तो यहाँ के जो लोग हैं, तो यहाँ के लोग तो कहीं रिप्रेजेंट हो नहीं रहे हैं, अगर यहाँ पर इनका कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, तो इसके चलते उस सीट को भरना जरूरी है। तो उस सीट को भरा जाता है बाई इलेक्शन के थ्रू। तो इसलिए यहाँ पर यही इंप्लीमेंट किया जा रहा है हमारी कंट्री में भी कि हाँ इसको कम से कम लोकल लेवल पर बाई इलेक्शन के थ्रू इसको भरा जाए। तो Right To Recall जो है यहाँ पर ये एक तरीके से हमारी कंट्री में कई सारे राज्य हैं जिसमें सिटीजन को पावर दी जाती है ताकि वो रिप्लेस कर सके पब्लिक सर्वेंट को, ठीक है, जो कि सरपंच हो गया, मुखिया हो गया, कॉर्पोरेटर हो गया, इसी के साथ में मेयर हो गया। तो इस लेवल पर यहां पर इसको हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट किया जाता है। अगर बात करूं यहां पर Right To Recall act 2015 का, ये बात की जा रही है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम, उनके वहां पर भी यहां पर ये एक्ट है जो कि इंप्लीमेंट किया जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पर। तो हमारी कंट्री में भी यहां पर हरियाणा के जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वो ये कह रहे हैं यार इनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पे भी तो इंप्लीमेंट करो, असली तो देश वही चला रहे हैं, ये तो बेचारे छोटे छोटे प्यादे हैं नीचे लेवल पर, तो उनको भी आप लोग हटाओ। तो उसी के लिए यहां पर इसको कह रहे हैं कि यहां पर भी इसको इंप्लीमेंट करो। Right To Recall जो है ये एक तरीके से कहीं ना कहीं आप लोगों को पावर देता है राइट टू इलेक्ट के लिए भी, यानी कि आप लोग किसी को रिकॉल करोगे, हटाओगे वहां से, तो फिर आप लोग इलेक्ट करोगे। और इसी के साथ में जो सबसे इंटरेस्टिंग बात वो है वो ये है कि ये जो हमारी कंट्री के सिटीजन है उनको सोचने की पावर देता है कि क्या ये इंसान सही कर रहा है गलत कर रहा है। ऐसा नहीं कि बस यार वोट दे दिया यार भूल जाओ, ठीक है, वो नहीं है। इसको ये भी देखना है कि अब ये सही कर रहा है गलत कर रहा है, अगर गलत कर रहा है तो मिलकर हटाओ उसको, और सही कर रहा है तो और सपोर्ट करो अच्छे से। तो ये एक अच्छी चीज है कि कहीं ना कहीं हमारे सिटीजन जो है वो सोच पाते हैं कि भैया सही हो रहा है या गलत हो रहा है, ठीक है। तो ये सोच पाते हैं कि किस डायरेक्शन में चीजें चल रही है। पर लेकिन अगर बात करें हमारी कंट्री में जब संविधान बनाया जा रहा था तो उस टाइम पर भी इसके बारे में डिस्कस किया गया, पर भीमराव अंबेडकर जी ने इसको एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, यानी कि इन्होंने बोला कि ये यहां पर नहीं इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए। इनके और कंसर्न यहां पर रहे होंगे जिसके बेस पर इन्होंने बोला कि हाँ Right To Recall जो है ले देखकर तो गवर्नमेंट बनती है, पता चला बीच बीच में जनता को बहलाकर फुसलाकर कुछ ऐसी हरकतें की जा रही हैं कि फिर यहां पर पता चला कि पर्टिकुलर कैंडिडेट कोई चुनकर आ रहा है तो अनस्टेबल गवर्नमेंट बन जा रही है। तो इसलिए यहां पर इनके द्वारा इसको एक्सेप्ट करने से यहां पर मना कर दिया। पर लेकिन अगर आज के सिनेरियो के हिसाब से आप लोग बात करें, जैसे उस टाइम पर तो पब्लिक ज्यादा जागरूक नहीं थी, ज्यादा लिटरेट लोग नहीं थे, इलिटरेट लोग ज्यादा थे वहां पर, यानी कि पढ़े लिखे लोग ज्यादा नहीं थे, इसलिए एक सिंपल सिस्टम फॉलो करने की बात की। पर लेकिन अगर आज की डेट में मैं आप लोगों से पूछूं कि Right To Recall आज के डेट में हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, तो आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है, आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, तो अपनी राय जरूर बताइएगा। Right To Recall जो है वो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल जो एजुकेशन है वो लोगों तक पहुंचाएगी और एनकरेज करेगी लोगों को ताकि वो सही और गलत में डिफरेंस समझ सके और सही चीजों को आगे लेकर आ सके, तो लोगों को भी जागरूक करेगी यहां पर ये Right To Recall. तो इसके बारे में आप लोगों की क्या राय है, तो आप लोग 40 से 50 शब्द इसके बारे में लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगर इंटरव्यू में क्वेश्चन आए या फिर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाए तो भी याद रखिएगा। और क्या आप लोगों का राज्य इसमें है Right To Recall वाले एरिया में, तो इसके बारे में भी आप लोग बताइएगा। ओके, यहाँ पर एक ये छोटी सी news है, ये कल न्यूज़पेपर के द्वारा भी, आज न्यूज़पेपर के द्वारा भी कवर की गई है और आप लोगों ने भी शायद इसको देखा होगा। यहाँ पर ये कांस्टेबल है जो एम्बुलेंस के सामने दौड़ रहे हैं ताकि जो रोड है उसको क्लियर किया जा सके, और काफी लंबे समय तक इन्होंने दौड़ लगाई। तो देखिए ऐसा तो है नहीं कि ये इनकी ड्यूटी थी कि इस तरीके से इनको लेके चलना है कि हाँ इनको एम्बुलेंस के आगे रोड को साफ कराते जाना है, पर लेकिन फिर भी इन्होंने अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको और अच्छे लेवल पर पहुंचाया। तो इस तरीके से अपनी ड्यूटी जो है आप लोग किस लेवल पर पहुंचा सकते हैं ये आप लोगों के हाथ में होता है, ठीक है। आप लोगों ने सुना है ना कि एक संविधान के बारे में जब बात करते हैं संविधान अच्छा है या बुरा है, तो उसको इंप्लीमेंट करने वाले के ऊपर डिपेंड होता है। तो आप लोग अपनी ड्यूटी को कैसे लेकर चलना चाहते हैं तो यहां से आप लोग इसको देख सकते हैं। तो इसीलिए अपनी ड्यूटी अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी आप लोग अच्छे से निभानी है और उसको अगर आप लोग अच्छे से निभाएंगे तो उसका फल आप लोगों को जरूर मिलेगा। तो यहाँ पर ये देखिए रातों ही रात हीरो बन गए अपनी जॉब को, और इनको पता भी नहीं था कि इनकी कोई रिकॉर्डिंग कर रहा है। अच्छी बात यहाँ पर यह, इन्होंने ये जो काम किया है वो बिना किसी फायदे को ध्यान में रखते हुए इनके द्वारा ये काम किया गया। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इनका कोई मकसद था कि यहाँ पर चीजें जो हैं वो इस तरीके से हो रही हैं कि इनको रिकॉग्नाइज किया जाए, इनको कोई देखे, ऐसे कोई पर्पज इनका नहीं था, ठीक है। तो ये काफी अच्छा लगता है जब इस तरीके से बिना किसी एक तरीके से फल के भाव से अपना कार्य किया जाता है, तो वो रियलिटी में एक हार्ट टचिंग रहता है, और यही आप लोग यहाँ पर इनको देख सकते हैं।
तो यहाँ पर ये थी इनके बारे में एक news, जो कि अगर एथिक्स के पेपर में लिखने के लिए आता है तो इस तरीके के जो उदाहरण है आप लोग वहां पर इनको मेंशन कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट उदाहरण होते हैं, इनको आप लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में आप लोग जो भी यहाँ पर अब की बार मेंस दे रहे हैं, सबसे पहले तो all the best to all of you. आप लोगों का जो टाइम टेबल है, शेड्यूल है, वो आप लोगों के सामने है। तो यहाँ पर जो पेपर स्टार्ट होगा ये 1 जनवरी, तो जो जनवरी के महीने में 8 जनवरी से यहाँ पर ये पेपर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें फ्राइडे दिन रहेगा यहाँ पर। तो पहला जो आप लोग देखने को मिलता है 9 से 12 और फिर यहाँ से 2 से 5। तो यहाँ पर एसए का पेपर आप लोगों को देखने को मिलता है। दो शेड्यूल में यहाँ पर आप लोगों को नजर आता है। जो यहाँ पर जिस दिन एसए का पेपर होता है उस दिन आप लोगों को यहाँ पर ओनली एसए का पेपर होता है। तो दो शिफ्ट में आप लोगों ने जिसने भी कभी मेंस लिखा होगा उसको पता होगा कि दो शिफ्ट में यहाँ पर पेपर होता है और 3-3 घंटे तक आप लोगों को मशक्कत कर कर लिखना होता है। जो उंगली है जिससे पेन पकड़ते हैं वो ऐसी हो जाती है <laughs> लास्ट तक आते आते पेपर में इतना लगता है कि समझ में आता है कि क्या हो गया, मतलब उन्हीं की पूरा दर्द करने लगती है उंगली। आप लोगों ने जिसने लिखा होगा उसने फील की होंगी ये चीजें। तो ये इसीलिए कहा जाता है कि प्रैक्टिस करिए अच्छे से, ताकि उस टाइम पर आप लोग ज्यादा अनकंफर्टेबल फील ना करिए, ठीक है। फिर 9-10 में यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर ये जो आप लोगों के जनरल स्टडी के चारों पेपर हैं। फिर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा लैंग्वेज के पेपर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है, 16 में, और फिर 17 में है ऑप्शनल पेपर। तो ये है आप लोगों का शेड्यूल जो कि आप लोग अच्छे से देखिए और इसको अच्छे से इंप्लीमेंट कीजिए। इसी के साथ में जैसे मैंने सोचा है कि सैटरडे में आप लोगों को एक एसे देता हूं लिखने के लिए, इसी तरीके से संडे में आप लोगों को, जैसे मैं एक ही दिन दे दिया करता था, तो संडे में आप लोगों को जो एथिक्स की जो एक केस स्टडी हुआ करेगी वो दिया करूंगा, ठीक है। वैसे बीच में भी दे देता हूं, जैसे मैंने अभी 2-3 दिन पहले भी आप लोगों को एथिक्स की केस स्टडी दी थी। ये दोनों चीजें आप लोगों को टेलीग्राम पर भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आप लोगों को मिल जाएगा। और इसी के साथ में फेसबुक पर जो आंसर राइटिंग ग्रुप है वहां पर भी आप लोगों को मिल जाएगा। लिंक सारे वीडियो के नीचे रहते हैं, तो उनको आप लोग जरूर अटेम्प्ट किया कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट news की ओर चलते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट news है। यहाँ पर ये बात की जा रही है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट के बारे में, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग EOS के नाम से भी बोल सकते हैं। तो ये 2020 का यहाँ पर इसरो का फर्स्ट मिशन अभी यहाँ पर लॉन्च किया गया, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब हमारी कंट्री में नहीं, टोटल ऑल ओवर वर्ल्ड में कोरोना ने सबको चपेट में ले लिया, तो उस टाइम पर लग नहीं रहा था कि कुछ जल्दी से चीजें नॉर्मल होने वाली है। तो यहां पर यह है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट तो 2020 जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, जिसको PSLV, P हटा दीजिए इसमें से SLV हो जाएगा, इसका जो C49 vehicle है इसके द्वारा यहां पर इसको लॉन्च किया गया है। ये बेसिकली जो काम करने वाला है एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और डिजास्टर मैनेजमेंट में काफी बड़ा रोल प्ले करने वाला है। इसको लॉन्च किया गया कहां से? यह सतीश धवन स्पेस सेंटर जो कि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के अंदर देखने को मिलेगा। और अगर चेन्नई से आप लोग इसकी डिस्टेंस देखिएगा तो 110 किलोमीटर के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगी। 9 जो कस्टमर सैटेलाइट हैं वो भी यहाँ पर एक तरीके छोड़े जा रहे हैं, जैसे कि USA हो गया, लिथुआनिया हो गया, लग्जमबर्ग हो गया। देखिए ये जो कंट्री है ना, आप लोगों ने देखा कि USA जैसी कंट्री हमसे सैटेलाइट को लॉन्च कराती है, क्योंकि हमारी कंट्री में जो सैटेलाइट लॉन्च करने की जो कॉस्ट है वो काफी कम आती है एज कंपेयर टू इनकी कंट्री में अगर सैटेलाइट लॉन्च कराए जाते हैं। तो हमारी कंट्री जो है एक तरीके से काफी बड़ी मार्केट बनती जा रही है सैटेलाइट को लॉन्च करने की, क्योंकि हमारी कंट्री एक सस्ता सोल्यूशन प्रोवाइड कराती है। तो ये एक अच्छी बात आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, ठीक है।
तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। ये एक अभी रिसेंटली जो सैटेलाइट लॉन्च किया गया इसरो के द्वारा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हमारी कंट्री में, ये एक ऐसी एजेंसी है जो गवर्नमेंट एजेंसी होते हुए भी ये प्राइवेट सेक्टर से भी ज्यादा अच्छे तरीके से काम करती है। बाकी एक साइड में थे USA के इलेक्शन, दूसरी साइड में हमारे बिहार के इलेक्शन जो थे वो USA के <laughs> इलेक्शन पर भारी पड़ गए। कहीं ना कहीं आप लोग ये देख सकते हैं, यानी कि इनका भी चर्चा पूरा था कंट्री के अंदर। तो बात की जा रही है यहाँ पर जो आरजेडी, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस और जो लेफ्ट है, इसके द्वारा मिलकर यहाँ पर गवर्नमेंट बनाई जा रही है। तो जितने भी सबके द्वारा यहाँ पर पोस्ट इलेक्शन जो एनालिसिस किया गया है तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। आप लोगों का क्या मानना है यहाँ पर, आप लोग भी अपनी राय बता सकते हैं। चलिए जो भी है अच्छा होना चाहिए, इंप्लीमेंटेशन जो भी करे, जो भी गवर्नमेंट आए, जनता के फेवर में काम होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है, यहाँ पर यह है गुपकर अलायंस के बारे में। ये डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यहाँ पर ये गुपकर अलायंस क्या है, तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में, जब हमारी कंट्री में 5 अगस्त 2019 में आर्टिकल 370 में चेंज किया गया तो उस टाइम पर स्टेट को कन्वर्ट कर कर यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट कर दिया गया। तो उस टाइम पर जो यहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उनके द्वारा काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर जो चीजें थी उनका प्रोटेस्ट किया गया। और खासकर जब मैसिव डिप्लॉयमेंट किया जा रहा था फोर्सेज का, इनके बहुत सारे जो जवान थे यहाँ पर जब मूव किए जा रहे थे इस पर्टिकुलर एरिया में, तो उस टाइम पर यह डिक्लेरेशन लाया गया ताकि जो आर्टिकल 370 में जो चेंज किया गया उसको फिर से रिस्टोर किया जा सके। फिर गोपकर डिक्लेरेशन सेकंड यहां पर सामने निकल कर आया, उसने बोला कि रिवोक किया गया जो स्पेशल स्टेटस उसको फिर से लेकर आओ यहां पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में। तो ये इनके द्वारा बोला गया। इवन आप लोगों को मैंने बताया भी था कि जो पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके द्वारा भी कमेंट किया गया कि गोपकर अलायंस जो है बड़ा बड़ी सही चीज है, इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए यहाँ पर। तो पाकिस्तान ने भी कमेंट किया तुरंत। तो हमारी कंट्री के जो पॉलिटिशियन उन्होंने बोला कि हमारे इंटरनल मैटर है, फालतू में तुम यहां पर बकबक मत करो, तुमसे कोई पूछ नहीं रहा है। तो ज्वाइंट स्टेटमेंट यहां पर यह कि आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A जो कि स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड कराता है जम्मू एंड कश्मीर को, उसको फिर से इसको रिस्टोर करना है, खासकर जो स्टेट बनाना है फिर से यूनियन टेरिटरी से कन्वर्ट करके। ये है यहां पर गुपकर अलायंस, ठीक है। तो इसके बारे में एक मोटा मोटा सा आइडिया रखेगा। और अच्छी बात यहां पर यह गुपकर अलायंस को जो फॉलो किया जा रहा है वो गांधीयन प्रिंसिपल पर फॉलो किया जा रहा है, यानी कि ये नहीं है कि यहां पर कहीं बुलेट चलाएंगे या स्टोन पेल्टिंग करेंगे, इनके पत्थर मारे जाएंगे। ये एक तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एक शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट यहां पर देखने को मिल रहा है, जिसमें जो जम्मू एंड कश्मीर को पहले जैसी यथा स्थिति में लाने की कोशिश की जा रही है। आज की डेट में जो ओरिजिनल मैप है यहां पर ये जम्मू एंड कश्मीर वाला एरिया देखने को मिलेगा और ये है लद्दाख, लेह और लद्दाख वाला एरिया। तो यहां पर ये कारगिल वाला जो पोर्शन है ये भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में बात की जा रही है। अभी फिलहाल क्या चल रहा है यहां पर इसके अंदर, अभी रिसेंटली यहां पर PAGD यानी कि people's alliance for Gupkar declaration, इनकी मीटिंग अभी देखने को मिली, जिसमें सबके द्वारा मिलकर बोला गया कि वो अब आने वाले टाइम में जो भी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इलेक्शन है वो यहाँ पर इनको एक तरीके से इलेक्शन में पार्टिसिपेट लेंगे ज्वाइंटली। ज्वाइंटली मतलब जो हमेशा अपोजिशन में रहते थे, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो गया, इसी के साथ में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हो गया, ये सारे अब मिलकर यहाँ पर काम करेंगे गुपकर अलायंस के चलते यहाँ पर, जो कि पहले अपोजिशन में रहते थे। इसी के साथ में इनके द्वारा पहले पंचायत और अर्बन जो बॉडीज के इलेक्शन थे उनमें पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया था आर्टिकल 370 को ध्यान में रखते हुए, पर अब इनको लग रहा है कि इस तरीके से चीजें एक तरीके से मना करना कोई सही बात नहीं है, इसलिए ये फिर से अब इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ज्यादा बड़ा तो नहीं पर फिर भी छोटा छोटे क्वेश्चन कई बार ऐसे बन जाते हैं। यहाँ पर ये एक पर्टिकुलर एरिया है महाराष्ट्र के अंदर, देखने को मिलेगा अपने घर को सजाया जा रहा है इनके द्वारा। किसके द्वारा? ये यहाँ की जो ट्राइबल कम्युनिटी के जो लोग हैं ये वर्ली आर्ट के द्वारा इसको यहाँ पर सजा रहे हैं। तो आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो ये जो आर्ट कलाकारी यहाँ पर की जा रही है, इनकी माता जी है और लड़के हैं दोनों, ये मिलकर अपने कच्चा जो घर है, मिट्टी का बना हुआ जो घर है, उसको सजा रहे हैं। तो आप लोगों से वर्ली पेंटिंग के बारे में पूछ लिया जाता है। तो ये ट्राइबल आर्ट है यहाँ पर, जो ट्राइबल लोगों के द्वारा खासकर नॉर्थ सियादरी जो रेंज है महाराष्ट्र के अंदर, वहां पर ये देखने को मिलता है। तो वर्ली आर्ट जो है वो कैसा आर्ट है? एक ट्राइबल आर्ट है, ठीक है, जो कि मेनली आप लोगों को महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग महाराष्ट्र के अंदर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहां तो आप लोगों से क्वेश्चन बन ही सकता है। इसी के साथ में सेंट्रल लेवल के एग्जाम में भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्ली आर्ट पेंटिंग जो है वो यहां पर किस पर्टिकुलर एरिया का आर्ट पेंटिंग देखने को मिलता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ता हूं। तो दीपावली आ रही है, सबसे पहले तो happy Deepavali to all of you. Advance में आप लोगों को विश कर देता हूं, बोलना मत फिर, ठीक है ना, फिर बोलते हो कि सर विश नहीं किया। <laughs> तो सबसे पहले मैंने विश किया, ओके। <laughs> चलिए जो भी है, यहाँ पर जो बात की जा रही है ग्रीन क्रैकर के बारे में बात की जा रही है। आप लोगों को देखने को मिलता है जैसे ही जो दीपावली पास में आती है तो सबको याद आ जाता है कि पोल्यूशन भी फैल रहा है, यानी कि पॉलिटिशियन भी सारे बाहर निकल कर आ जाएंगे, सारी चीजें देखने को मिलेगी। पता नहीं है पूरे साल कहाँ रहते हैं, दीपावली आते हैं इनको पोल्यूशन याद आ जाते हैं, उसके ऊपर पॉलिटिक्स करने लगते हैं, हम ये कर रहे हैं उसकी वजह से ये हो रहा है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि मान लीजिए बिहार में बाढ़ आ रही है ना, जब बाढ़ आएगी तब इनको याद आएगा कि बाढ़ आ गई है, मतलब उससे पहले कुछ नहीं है। अब पता है यार उस टाइम पे बारिश होगी, उस टाइम पे पानी कहां से निकलेगा, उसका कुछ अरेंजमेंट करो, सोल्यूशन करो। मतलब 30 साल से सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा है, तो इसका मतलब नकारे लोग बैठे हुए हैं, ये आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सेम कंडीशन यहाँ पे जैसे दीपावली आती है पोल्यूशन याद आ जाते हैं, वरना और जगह कोई पोल्यूशन नहीं इनको दिखता है, जिससे पहले कोई पोल्यूशन की बात नहीं करते हैं। तो ये चीजें ऐसा होना चाहिए कि पूरी साल इनके बारे में बात की जाए, प्रॉपर वे में इनको हैंडल किया जाए, तो इस तरीके की चीजें होनी चाहिए। चलिए जो भी है, फिर भी आप लोगों को एक रेस्पॉन्सिबल बिहेवियर अपना दिखाना है, एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन की तरीके से कोशिश करो कि जो ग्रीन पटाखे ही, ग्रीन फायर क्रैकर ही आप लोग यूज करो अगर दीपावली आप लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। कहां से ये चीजें निकल कर आई थी वैसे? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2018 में यहां पर सेल जो भी बेचे जाते हैं, खरीदे जाते हैं या बनाए जाते हैं, जो क्रैकर होते हैं, पटाखे जो होते हैं, तो उनको बोला कि ग्रीन कैटेगरी में इसको लेकर आना है, क्योंकि जो क्रैकर थे वो मरकरी फ्री होने चाहिए, आर्सेनिक और यहाँ पर बेरियम, ये काफी हेल्थ को और एनवायरनमेंट को, यानी कि हमारा जो आसपास का एरिया है उसको काफी नुकसान पहुंचाते हैं।
आप लोग देखिएगा जिस दिन दीपावली खत्म होगी अगले दिन मॉर्निंग में आप लोग उठेंगे तो आंखों में भी आप लोगों को जलन सी देखने को मिलेगी। तो इस तरह लार्ज स्केल पर पोल्यूशन उस टाइम पर देखने को मिलता है। तो जो क्रैकर है वो एक तरीके से सर्टेन लिमिट से ज्यादा यहाँ पर एक तरीके से जो उनका नॉइस वगैरह नहीं होना चाहिए, वो पटाखे जो है उनमें सारी चीजें एक तरीके से लिमिटेड होनी चाहिए, ताकि एक ये समझा जाए कि हाँ दीपावली बनाई जा रही है और इन्वायरमेंट को नुकसान भी नहीं पहुंचा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो क्रैकर है इनकी जो सारी चीजें किसके द्वारा ये अप्रूव की जाती है, तो ये इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है petroleum and explosive safety organisation. आप लोगों को लगेगा कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो आप लोग इसको पेट्रोलियम या फिर दूसरे इसी तरीके किसी मिनिस्ट्री का नाम लेंगे, पर लेकिन ये कंफ्यूजन में डालने के लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पेट्रोलियम एंड एक्सप्लोसिव सेफ्टी जो यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये promotion of industry and industrial trade यानी कि ministry of commerce and industry के अंडर में आता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा, कंफ्यूजन में डालने के लिए ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली आते हैं। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1898 में, हेड ऑफिस जो है इसका वो नागपुर महाराष्ट्र के अंदर में है। दूसरा जो डेवलप किए गए Green Cracker, ये national environmental and engineering research institute यानी कि NEERI, जो कि council of scientific and industrial research की लैब है जिसके द्वारा ये डेवलप किया गया है। CSIR किसके अंडर में आते हैं? ये ministry of science and technology के अंडर में आता है, यानी कि दोनों मिनिस्ट्री यहां पर मिलकर काम कर रही है ताकि इसको ढंग से इंप्लीमेंट किया जाए। और CSIR यानी कि council of scientific and industrial research का तो ये मानना है कि 30% तक यहां पर ये जो है बेसिकली पार्टिकुलेट मैटर जो है उसको कम करेंगे अगर इनको ढंग से इंप्लीमेंट किया जाता है। इंटरेस्टिंग बात यहां पर यह कि इनके ऊपर QR code भी लगाया गया है। QR code इसलिए लगाया गया है क्योंकि ताकि जो डुप्लीकेट माल है वो मार्केट में नहीं आ सके, और एक तरीके से पता चला कि फायर क्रैकर ला रहे हैं मार्केट में उल्टे सीधे बनाकर और उन पर लगा दिया गया कि ग्रीन क्रैकर है, ठीक है। तो QR code से यहां पर आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि हाँ भैया ये ग्रीन क्रैकर है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि यहां पर इसको मेंशन किया गया है। कई बार शादी में आप लोगों ने फील किया होगा, शादी में या फिर दीपावली पर भी या फिर किसी और महोत्सव पर, कि कई तरीके के पटाखे देखने को मिलते हैं। कोई रेड कलर निकाल रहा है, कोई ऑरेंज निकाल रहा है, कोई येलो, कोई ग्रीन, कोई ब्लू, कोई पर्पल, कोई व्हाइट। कहां से आ रहा है कलर निकल कर? इस कलर के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है मैच करने के लिए कि हाँ किसकी वजह से कलर देखने को मिल रहा है। तो रेड कलर जो होता है ये होता है स्ट्रोंटियम सोल्ट रहता है, जो कि नाइट्रेट, कार्बोनेट्स और सल्फेट जो स्ट्रोंटियम है उससे यहां पर ही देखने को मिलता है। जो ऑरेंज कलर रहता है ये कैल्शियम सोल्ट का रहता है, जिसमें कार्बोनेट्स, क्लोराइड और सल्फेट ऑफ कैल्शियम यहां पर देखने को मिलते हैं। येलो कलर जो रहता है ये सोडियम सोल्ट का देखने को मिलता है, जिसमें nitrates and oxalates of sodium रहते हैं। ग्रीन कलर है बेरियम का देखने को मिलेगा आप लोगों को, बेरियम सोल्ट, इसमें नाइट्रेट, कार्बोनेट, क्लोराइड और इसी के साथ में क्लोरेट ऑफ बेरियम, तो ये देखने को मिलेंगे। कॉपर सोल्ट के बारे में बात की जा रही है तो इसमें carbonate of oxide of the copper आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कोकर नहीं कॉपर, ठीक है। पर्पल जो है यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन ऑफ the copper और इसी के साथ में स्ट्रोंटियम कंपाउंड आप लोगों को देखने को मिलेगा। व्हाइट जो है यहाँ पर ये मेटल लाइक मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और जो टाइटेनियम है इसमें देखने को मिलेगा। तो व्हाइट में यहाँ पर टाइटेनिक याद रख लीजिएगा आप लोग, ठीक है।
चलिए जो भी है हल्का सा आइडिया रखिएगा, इनको एक बार को आप लोग छोड़ दीजिएगा, पर लेकिन ये जो स्टार्टिंग वाला है यहाँ पर, इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा। या इसको याद रखने के लिए कोई ट्रिक आप लोग बना सकते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में उस ट्रिक को भी मेंशन कीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों से कई बार क्वेश्चन भी बन जाता है, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के बारे में। तो अभी कर्नाटका के अंदर 4 ऐसी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर की गई है जिनको आगे थोड़ा ध्यान दिया जाएगा अच्छे से। तो इसके बारे में एक मोटा मोटा इंफॉर्मेशन पहले मैं आप लोगों को देता हूं, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों का एग्जाम में बन जाता है। जिसे बात की जा रही है बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के बारे में। तो ये बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है ये कौन यहां पर एक तरीके से डिक्लेयर करता है? तो हमारी कंट्री में जो सेक्शन 37 है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 का, ये स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में पावर देता है कि वो लोकल बॉडी के साथ में इसको डिस्कस कर सके, यानी कि जहां पर ये बनाई जा रही है तो लोकल एरिया में जो ऑफिशियल है उस पर्टिकुलर एरिया में, ग्राम लेवल पर या फिर म्युनिसिपैलिटी के लेवल पर, तो उनसे डिस्कस किया जा सके और इसको बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट में इसको यहां पर डिक्लेयर किया जा सके। तो बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है वो कैसे डिफाइन की जाती है? तो जैसे कि इसको एक फर्जाइल एरिया, यानी कि जहां पर दिक्कत देखने को मिलती है, चाहे तो वो लैंड का है, चाहे कोस्टल एरिया है, चाहे इनलैंड वाटर है यहां पर ये, यानी कि ऐसे जैसे आप लोग कोई भी एरिया बोल सकते हैं जहां पर जो इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इकोलॉजिकली वहां पर एक तरीके से कमजोर चीजें देखने को मिल रही है, कुछ चीजों पर इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आ रहा है। जैसे कि कई सारी जो रेयर और थ्रेटन स्पीसीज देखने को मिलेंगी, की स्टोन स्पीसीज वहां पर देखने को मिलेगी, जैसे कि टाइगर हो गया, ठीक है, एक तरीके से पर्टिकुलर एरिया में एक की स्टोन स्पीसीज का नाम आप लोग उसको दे सकते हैं, ठीक है, यानी कि बहुत बड़ा रोल प्ले करता है वहां पर एक फूड चेन को कंटिन्यू रखने में। स्पीसीज जो इवोल्यूशन जो सिग्निफिकेंस है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, या फिर जो आज की डेट में एंसेस्टर ऑफ डोमेस्टिक और जो कल्टिवेटेड स्पीसीज है, यानी कि पुरानी जो स्पीसीज है, इस तरीके से उनको कंटिन्यू कैसे रखना है, ठीक है। बायोलॉजिकल कंपोनेंट जो खासकर फोसिल बीड अगर कोई देखने को मिलेगी, या फिर कल्चर के एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से या मेंटेन करना है कल्चर बायोडाइवर्सिटी, अगर ये सारी चीजों में से कोई भी एक, यानी कि बोला जा रहा है कि एनी वन और मोर, इनमें से कोई भी यहां पर रहती है तो उसको यहां पर ये डिक्लेयर कर देते हैं, यानी कि लोकल एरिया पर चीजों को मेंटेन रखने की कोशिश इसके थ्रू की जाती है। तो ये है यहां पर बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। तो ये इंपॉर्टेंट एक्ट है, section 37 biological diversity act, state government के हाथ में ये पावर रहती है, लोकल बॉडी के साथ में कंसल्ट कर कर इसको डिक्लेयर करता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहां पर बन जाता है। ओके, तो एक आइडिया आप लोगों को इसके बारे में होना चाहिए। ये चार एरिया जो है, अगर आप लोग ये यहाँ पर इस पर्टिकुलर राज्य से बिलोंग करते हैं कर्नाटका से, तो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाते हैं, तो इनके बारे में आइडिया रखेगा। अंतरंग बेटा ये कोलार देखने को मिलेगा, कोलार में। आदि नारायण स्वामी बेटा ये यहाँ पर चिकबंगलापुर। इसी के साथ में नेक्स्ट बात की जा रही है महिमा बंगा बेटा, ये यहाँ पर नीलमंगला बेंगलुरु। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है ये है उरम्बी एरिया, ये यहाँ पर बात की जा रही है कुमारधरा रिवर, जो ये रिवर भी आप लोग याद रखिएगा, दक्षिणा कन्नड़ा, ठीक है। तो बायोडाइवर्सिटी ये चार एरिया है यहाँ पर, कई बार प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है तो उसको थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर ये बायोडाइवर्सिटी जो साइट है इनको यहाँ पर 4 को डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। तो इसकी वजह से रिसेंटली अभी ये news में है। तो अपनी कंट्री में अगर आप लोग देखना चाहते हैं जो कर्नाटका राज्य है उसको अगर आप लोग देखिएगा तो हम लोगों ने कर्नाटका के बारे में बात की है। तो केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र और गोवा, ये यहाँ पर राज्य हैं जो कर्नाटका को आज के डेट में टच करते हैं। तो इनके 6 राज्य आज के डेट में कर्नाटका को टच करते थे। जब तेलंगाना और आंध्र प्रदेश एक राज्य हुआ करता था तो 5 टच करते थे, पर लेकिन अब ये 6 हो गए यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पर यह बात की जा रही है। एक ये काफी इंपॉर्टेंट news है यहाँ पर जो बात की जा रही है जीएसटी के बारे में, जिसको आप लोग गुड्स एंड सर्विस टैक्स बोलते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर अभी एक केस देखने को मिला जिसमें लॉटरी के बारे में बात की गई। लॉटरी ने देखा आप लोगों ने सुना होगा आसपास वाले एरिया में किसी की लॉटरी लग गई है, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर केस पहुंचा कि लॉटरी जो है उस पर अलग अलग तरीके का टैक्स लगाया जाता है। अगर कोई लॉटरी टिकट जो है वो राज्य के अंदर बेचा जाता है तो 12% जीएसटी है, अगर वो किसी दूसरे राज्य में ले जाकर बेचा जाता है तो 28% जीएसटी है। तो ये जो केस पहुंचा यहां पर जीएसटी का पहले जो था 1% या फिर उससे भी कम परसेंट जो जीएसटी लगती थी यहां पर लॉटरी के ऊपर, पर लेकिन अब ये 12 और 18 की कैटेगरी में आ गया है। तो ये कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन भी देखने को मिल रहा है। अगर अपने ही राज्य का कोई बंदा खरीद रहा है तो उस पर 12% लग रही है, दूसरे राज्य खरीद रहा है तो उस पर 28% लग रही है। और यहां पर इसको एक तरीके से गुड़ की तरीके से देखा जा रहा है जी यहां पर लॉटरी को, ठीक है, जबकि ऐसा होता भी नहीं है। तो इसी के ऊपर यहां पर जो केस पहुंचा कोर्ट के अंदर, वो बोला गया है कि आर्टिकल 14 जो है हमारे संविधान का फंडामेंटल राइट के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो फंडामेंटल राइट जो है वो पार्ट थर्ड में हमारे संविधान में आर्टिकल 12 से लेकर कितने तक यहां पर रहता है, ये वाली लिमिट आप लोग बताइए। इसमें आर्टिकल 14 जो है यहां पर ये बेसिकली बात करता है एक तरीके से कि कोई डिस्क्रिमिनेशन यहां पर नहीं होना चाहिए इस तरीके से जो यहां पर अभी देखने को मिल रहा है। तो इसके बारे में यहां पर बात की जा रही है। तो अब सुप्रीम कोर्ट में ये डिसीजन इसके द्वारा रिजर्व रख लिया गया है ऑर्डर की क्या इस पे आगे जो सॉल्यूशन निकल कर आएगा, तो जो भी सॉल्यूशन होगा वो आगे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो इसकी वजह से यहां पर जीएसटी news में है। जीएसटी जो है हमारी कंट्री में 2017 में 1 जुलाई को इंप्लीमेंट किया गया था। गुड्स एंड सर्विस टैक्स जिसको आप लोग बोलते हैं, ये एक तरीका इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि आप लोग डायरेक्ट जाकर गवर्नमेंट को पे नहीं करते हैं, इनडायरेक्ट वे में गवर्नमेंट तक पहुंच जाता है। इसी के साथ में इसमें जो भी चेंज होता है वो जीएसटी काउंसिल है जो यहां पर काम करती हुई नजर आती है। इसके जो यहां पर जो हेड होते हैं वो हमारी कंट्री के फाइनेंस मिनिस्टर हेड होते हैं, और फाइनेंस मिनिस्टर कौन है आज के डेट में, ये है निर्मला सीतारमन जी। ओके, तो इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। अगला जो news है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। बात की जा रही है चाबहार पोर्ट के बारे में। सबसे पहले तो आप लोग समझिए चाबहार पोर्ट है कहां पर। चाबहार पोर्ट जो है ये ईरान के अंदर है और इंडिया के द्वारा इसको डेवलप करने में हेल्प प्रोवाइड कराई गई थी। दूसरा जो पोर्ट है ग्वादर पोर्ट, ये कहां पर है, ये है पाकिस्तान के अंदर और चाइना के द्वारा ये डेवलप किया जा रहा है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो इसी ग्वादर पोर्ट से यहां पर चलता है। और चाइना में क्या लोकेशन है जहां से चलता है ये मैंने अभी आप लोगों को एक दिन पहले ही बताया था, इसका नाम आप लोगों को बताना है, ठीक है। क्वेश्चन है, इनके आंसर दिया कीजिए तो लंबे समय तक आप लोग याद रख पाएंगे, तो इनको जरूर अटेम्प्ट किया कीजिए आप लोग, ठीक है। तो यहां पर जो बात की जा रही है ये है बेसिकली यहां पर ये इधर चाबहार हो गया। होमवर्क के तरीके से भी आप लोग इनको ले सकते हैं ताकि लंबे समय तक आप लोग इनको याद रख पाए।
तो अफगानिस्तान में अगर जाना है इंडिया को तो पाकिस्तान के थ्रू तो हमारा रास्ता बंद है। यहाँ पर हम लोग यहाँ पर चाबहार पोर्ट से अफगानिस्तान तक पहुंच सकते हैं। तो कई बार यहाँ पर अभी ये चाबहार पोर्ट news में था। चाबहार पोर्ट में रेल प्रोजेक्ट विदाउट इंडिया यहां पर जो ईरान के द्वारा स्टार्ट किया गया, क्योंकि इंडिया जो है वो USA के प्रेशर में आकर कई सारे प्रोजेक्ट जो हैं ईरान में वो पेंडिंग में डाल रहा है, उनको ढंग से सपोर्ट नहीं कर रहा है। क्योंकि USA के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड Trump, उनके द्वारा बोला गया था कि हम लोग जो है यहाँ पर बेसिकली इसके ऊपर एक तरीके से प्रतिबंध लगाएंगे, पर लेकिन जो बराक ओबामा थे उन्होंने यहाँ पर चीजों को नॉर्मल रखने की कोशिश की थी। तो अभी जो इलेक्शन हुए यहाँ पर जो बाइडन साहब जो जीत कर आए हैं, तो ये लग रहा है कि इंडिया और ईरान के रिलेशन जो है वो थोड़े अच्छे होते हुए अब नजर आएंगे। तो यहां पर इंडिया जो पार्ट नहीं है यहां पर, ये है चाबहार जहींद जो रेलवे प्रोजेक्ट है यहां पर, जो कि आगे चलकर अफगानिस्तान के बॉर्डर तक पहुंचता है। तो इसमें इंडिया की हेल्प मांगी है ईरान के द्वारा। ईरान बोल रहा है कि हमको क्रेन, ट्रक, स्विचेस, इसी के साथ में सिग्नलिंग जो सिग्नल के इक्विपमेंट होते हैं, लोकोमोटिव, ये सारी चीजें हमको नहीं मिल पा रही है क्योंकि USA ने सैंक्शन इंपोज कर रखे हैं, तो इसकी वजह से कोई हमको ये सप्लाई नहीं कर रहा है। तो इंडिया से हेल्प मांग रहा है कि इंडिया हमारी हेल्प करे, और इंडिया ने प्रॉमिस भी किया था हेल्प करने का। 150 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट इंडिया के द्वारा ऑफर किया गया था यहां पर ईरान को, और ये उस टाइम पर ऑफर किया गया था जब ईरान के प्रेसिडेंट हसन रूहानी साहब हमारी कंट्री में आए थे 2018 में। तो ये मांग कर रहे हैं कि वो क्रेडिट आप लोग इंप्लीमेंट करिए जिससे कि हमारी कंट्री में ये प्रोजेक्ट जो है वो आगे बढ़ सके। और ईरान जो है बड़ी फ्रीक्वेंटली हमारी कंट्री को बोलता रहता है। यहां पर एक तेल का फील्ड है यहां पर जो जिसका नाम है यहां पर फरजाद बी, ठीक है। तो ये जो फरजाद बी यहां पर ये पर्टिकुलर ये एक एरिया है जो इंडिया भी यहां पर इसमें काम करने के लिए यहां पर कई बार बातें करती है, इंडिया भी यहां पर काम कर रहा है, पर लेकिन इंडिया USA के प्रेशर में आके इसको आगे लेकर नहीं चल रहा है, तो इसके चलते ये रुका पड़ा है। तो ईरान ने कई बार बोला है कि अगर इंडिया यहां पर काम नहीं कर सकता तो हम अपनी ही कंपनी के द्वारा यहां पर इसको आगे लेकर चलाएंगे। अपनी कंपनी पहले क्यों नहीं चल रहे थे, अब अपनी कंपनी कहां से आ गई, इतना पैसा आपके पास में कहां से आ गया? तो चाइना के द्वारा 400 बिलियन डॉलर का एग्रीमेंट साइन किया गया है यहां पर, इस किसके साथ में, यहां पर ईरान के साथ में। तो ईरान को हेल्प करेगा आने वाले टाइम में, और चाबहार डेवलपमेंट के पार्ट भी यहां पर इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो इसीलिए अब यहां पर ईरान को बोल आ गया है बोलने के लिए कि हाँ जो है चाइना साथ में खड़ा हुआ है, तो इसलिए इंडिया के साथ में ऐसी रिएक्ट यहां पर कर रहा है। पर लेकिन इंडिया भी हद करता है, क्योंकि यहां पर किसी के प्रेशर में आकर अपनी कंट्री के साथ में रिलेशन ऐसे बिगाड़ना वो भी कितने हद तक सही है, तो ये भी सोचने वाली बात है, ठीक है। तो दोनों ही तरीके से अब देखते हैं कैसे बैलेंस निकल कर चल पाता है। तो इंपॉर्टेंट news है, इसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखिएगा। बाकी जो पोल्यूशन है वो फिर से हाई लेवल पर पहुंच रहा है, जैसे मैंने भी आप लोगों से बात की। दिल्ली में यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 427, गाजियाबाद 436, नोएडा 426, गुरुग्राम है 439, इसी के साथ में फरीदाबाद है 414 है, ग्रेटर नोएडा है 428, यानी कि दिल्ली एनसीआर वाला रीजन जो है वो पहुंच गया है सीवियर कैटेगरी में। 400 से ऊपर अगर होता है तो सीवियर होता है, यानी कि अच्छा खासा नॉर्मल इंसान भी बीमार पड़ सकता है यहां पर। तो इस कैटेगरी में यहां पर अभी एयर पोल्यूशन, एयर की क्वालिटी दिल्ली एनसीआर वाले रीजन में देखने को मिल रही है। इसी के साथ में यहां पर ये एक छोटी सी इंपॉर्टेंट news है। देखिए, जब भी आप लोग एटीएम वगैरह यूज करिए थोड़ा उसका ध्यान रखिए, कभी ऐसी वैसी जगह से अपना एटीएम यूज मत कीजिए।
कोशिश कीजिए कि वहां पर एटीएम यूज कीजिए जहां पर आप लोगों का जो बैंक भी वहां पर है, या फिर या उस एरिया में यूज कीजिए जहां पर बैंक के आसपास में एटीएम है, ठीक है, ताकि वहां पर सिक्योरिटी वो प्रॉपर रहे। वरना क्लोन बनाए जाते हैं आप लोगों के क्रेडिट कार्ड के, एटीएम कार्ड के। और हमेशा आप लोग शॉपिंग के लिए एक ऐसा एटीएम आप लोग रखिए जिसमें ज्यादा पैसे आप लोगों के पास में न हो। दूसरे एटीएम में पूरी सैलरी वगैरह फिर जो भी इकट्ठा करते हैं दूसरे एटीएम में रखिए। जो मार्केट के लिए यूज किया जाता है उसको कंप्लीटली इंडिपेंडेंट रखिए ताकि कोई दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिले। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, क्योंकि बिना कोई दिक्कत हुए फालतू में खामियाजा भुगतना पड़ेगा, तो इसका थोड़ा सा ध्यान आप लोग रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक बीमारी के बारे में बात की जा रही है, आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है, नाम है मायोपिया। निकट दृष्टि दोष भी इसको बोला जाता है। निकट दृष्टि दोष जो है ये बोला जा रहा है आज की डेट में और ज्यादा बढ़ता हुआ जा रहा है। उसका रीजन है यहाँ पर क्योंकि आज के डेट में इंडोर काम होने सारे स्टार्ट हो गए हैं। कोविड-19 ने तो लोगों को घर में पैक कर दिया है, तो सूरज की किरणें ढंग से नहीं मिल पाती है, लोग ढंग से सो नहीं पाते हैं और एक टाइट स्लीप नहीं ले पाते हैं, जिसको बोलते हैं ना गहरी नींद में चला गया है, तो वो नहीं देखने को मिलता है। तो बात की जा रही है आने वाले टाइम में 64 मिलियन जो चिल्ड्रन है वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर बीमारी से जूझते हुए नजर आएंगे। मुझे भी आज की डेट में पहले ये दिक्कत नहीं थी, पर लेकिन आज की डेट में मेरी आंखों पर भी चश्मे लग गए हैं। पहले मुझे लगता था कि मेरी आंखों पर चश्मे नहीं लगे हैं, पर जब से ये यहाँ पर चीज़ें स्टार्ट की है लेक्चर वगैरह बनाना, तो लैपटॉप पर काफ़ी लंबे समय तक बैठा रहता हूँ, जिसकी वजह से ये दिक्कत देखने को मिलती है। तो ये आप लोग कोशिश कीजिए, जैसे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट की हैं, तो आप भी इनमें से इंप्लीमेंट कीजिए ताकि आपकी आंखें जो है सही रहें। इनमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे कि 1 घंटे से ज़्यादा लैपटॉप के सामने मत बैठिए, 1 घंटे में तुरंत उठ जाइए, रिमाइंडर रखिए या फिर अलार्म रखिए अपने पास में, उठकर आधे घंटे में थोड़ा चलिए, पानी पीते रहिए, अपनी आंखों को ठंडे पानी से धुलिए, खासकर मुंह में हवा भरकर, उन्होंने कहते मुंह फुलाकर ऐसे जो मुंह में वो नहीं कि गुब्बारा फुलाते हैं जब आप लोग मुंह में हवा भर लेते हैं, तो इस तरीके से मुंह को फुलाकर उस तब आंखों को धुलिए, तो उससे और ज्यादा अच्छे से आपकी आंखें जो हैं वो क्लियर हो पाएंगी। इसी के साथ में कोशिश कीजिए ग्रीन वेजिटेबल वगैरह ये सब चीजें, और मॉर्निंग में नंगे पैर जो है वो जो हरी घास होती है उस पर चलिए, ये भी काफी ज्यादा आप लोगों की आंखों को फायदा पहुंचाएगा। जो मायोपिया है यहाँ पर, ये शॉर्ट साइटनेस जो आप लोगों को देखने को मिलती है यहाँ पर, ये काफी ज्यादा एक एपिडेमिक की तरीके से होता जा रहा है। यानी कि जैसे कोविड-19 इंपैक्ट डाल रहा है ना, ऐसे ही काफी बड़े ज्यादा लोग यहाँ पर इससे परेशान हो रहे हैं, पर लेकिन इसको इतना देखा नहीं जा रहा है, इसको इग्नोर कर रहे हैं। तो इंडिया और साउथ एशिया में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अगर बात करें 2000 में 25% के करीब वर्ल्ड पॉपुलेशन थी यहाँ पर जो इस प्रॉब्लम से जूझती थी। 2050 में बोला जा रहा है 50% के करीब जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है इस दिक्कत से जूझती नजर आएगी। तो ये एक ऐसी बीमारी है जो हमारी लाइफ स्टाइल डिजीज आप लोग बोल सकते हैं, जिसको कंट्रोल किया जा सकता है, पर लेकिन हमारा रहना सहना खान पीन ऐसा हो गया है जिसकी वजह से ये चीजें और ज्यादा बढ़ती हुई जा रही हैं। बाकी ज्यादा बड़ी तो नहीं, पर एक छोटी सी news आप लोग बोल सकते हैं। वियतनाम से जो मिर्च आ रही है हमारी कंट्री में, वो हमारी कंट्री की जो मिर्च है उनका मार्केट में भाव काफी गिरा रही है।
अपनी प्यारी कंट्री ये हो गई, यहाँ पर ये हो गया वियतनाम, ठीक है, और यहाँ पर ये हो गया चाइना, ये साउथ चाइना सी है यहाँ पर। तो इससे यहाँ पर हमारी कंट्री में जो मिर्च आ रही है वो नेपाल और श्रीलंका के थ्रू आ रही है। तो हमारी कंट्री की जो मिर्च है यहाँ पर ये उनका जो भाव है वो काफी कम हो गया है। पहले 600 650 जो किलोग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से बेची जाती थी, अब 250-300 पर आ गई है। तो इसके चलते हमारी कंट्री के जो प्लांटर हैं वो काफी दुखी हैं और बोल रहे हैं कि इसका कुछ इलाज कीजिए, इसका कोई सोल्यूशन निकालिए, वरना हम जो है वो काफी दिक्कत में आ जाएंगे। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। 11 बजे आज एक स्पेशल वीडियो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी 10:30 11 बजे के आसपास में, जो कि आप लोगों को काफी फायदा पहुंचाएगी। तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा। जो भी आने वाले टाइम में एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें वो जो वीडियो आप लोगों की रहने वाली है वो काफी बड़ा रोल प्ले करने वाली है, ठीक है। तो 11 बजे का रिमाइंडर आप लोग लगा लीजिएगा, या फिर 10:30 बजे करीब उसको अपलोड करूंगा। तो जो भी होगा वो एक तरीके से प्रीमियर लगा दिया जाएगा, आप लोग उसको देख सकते हैं। जो लेक्चर हम लोगों ने अभी देखा है एक बार उसका रिव्यू हम लोग कर लेते हैं, क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया। तो यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट news देखी जो कि आप लोग एथिक्स में भी यूज कर सकते हैं, ये हम लोगों ने टाइम टेबल देखा। बाकी जो news थी सबसे पहले हम लोगों ने Right To Recall के बारे में जाना, इसरो के द्वारा जो प्रोजेक्ट था वो हम लोगों ने समझा, और यहाँ पर गोपकर अलायंस के बारे में जाना, इसी के साथ में कुछ इलेक्शन के बारे में हम लोगों ने बात की। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर कुछ पोल्यूशन के बारे में बात की, एक पेंटिंग के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात की, वर्ली पेंटिंग, ग्रीन क्रैकर के बारे में हम लोगों ने बात की, कौन कौन सा कलर कहाँ कहाँ से निकल कर आता है वो देखा। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज जो ये चीजें हैं इसके बारे में बात की, जीएसटी लॉटरी के बारे में बात की, इसी के साथ में इंडिया और ईरान के रिलेशन के बारे में हम लोगों ने बात की। नेक्स्ट हम लोगों ने मायोपिया को देखा और यहाँ पर मिर्च के बारे में बात की वियतनाम से। तो ये था आज का हमारा नन्ना सा मुन्ना सा प्यारा सा डिस्कशन। इसी के साथ में मैंने आप लोगों को बोला था कि एक एथिक्स का क्वेश्चन आप लोगों का डाल दूंगा यहाँ पर, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पर भी आप लोगों को मिल जाएगा वो, और इसी के साथ में फेसबुक पर भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो मेरे साथ कनेक्ट रह सकते हैं, सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाते हैं, जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जाएंगे। तो फीडबैक जरूर देना, अगर पसंद आती है तो ही वीडियो को लाइक और शेयर करना है, पसंद नहीं आती है तो ना तो डिसलाइक करना है, ना ही आप लोगों को शेयर करना है, और कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्यों आप लोगों को पसंद नहीं है, क्या इंप्रूवमेंट इसमें किया जा सकता है। तो ये आप लोग एक तरीके से जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा, तब तक के लिए जय हिंद।